मॉनिंग क्लास सेकिंड सब्जेक्ट आपका हिंदी व्याकरण तो चलिए बच्चों आप भी अपनी अनपम हिंदी व्याकरण पुस्त खोड़ लीजिए और इसमें देखिए अध्याई प्रेथम आज हम आपके प्रथम अत्याई जिसमें हमने भासा के बारे में अध्याई किया हमने जाना कि भासा के ही द्वारा हम अपने मन की बात दूसरों तक पहुचाते हैं और दूसरों के मन की बात को भासा की माध्यम से समझ पाते हैं न फिर हमने इसमें भासा के परियोग जाने कि भासा के परियोग चार परकार से किया जाते हैं भासा का परियोग लिखकर बोलकर सुनकर और पढ़कर किया जाता है फिर इसी में हमने भासा के रूप के बारे में जाना भासा के दो रूप होते हैं मौखिक रूप और लिकित रूप मौखिक रूप में था बोलकर तथा सुनकर मन के भाओं को समझना भासा का मौखिक रूप कहलाता है जैसे कविता बोलना, सुनना, फोन पर बात करना यह सब किसके उधारन है मौखिक भासा के उधारन है फिर इसी में था लिखित भासा लिखकर पढ़कर मन के भाओं को समझना लिखित वासा के रूप है जिसमें अक्वार पढ़ना पुस्तक पढ़ना यह सर लिखित वासा के ही उदारण है न तो बच्चों अब हम अध्याई प्रत्थम के कुछ चोटे चोटे प्रश्णों के माध्यम से अध्यान करेंगे यहां पर आपको मैंने रिक्तिस्तान दिया गया है अखलिस्तान जिसे मैंने भरावा है उत्तर दे रखे हैं आपको इन्हें इसी तरह कॉपी में लिखना है ताकि आपका रिवीजन होता रहे देखिए आप यहां पर है अध्याय प्रतम प्रतम इसकर हमें भासा डेट डाल दीजे कॉपी में फिर खालिस्तान भरे लिख लीजिए फिर जिसमें है को बासा मन के भाव या विचारों को प्रकट करने का साधन है तो आप इस तरह से लिख लीजिए गा यह कार्या सिप आपको इसलिए प्राने पहले के जो अध्याय पड़े हैं वह आपको फिर से थोड़ा दोर आते रहें रिविजन होता रहें फिर इसलिए में खो है बोलना और सुनना भासा का कौन सा रूप है बोलना सुनना भासा का मोखिक रूप है फिर गोई इसमें भासा का प्योग कितने प्रकार से क कि आलिए जाता है बोल कर सुनकर लिखकर और पढ़कर विर ड़्ल इसमें हमने आपको यह लिड़ाने की प्रेव के संकेटों में हरी लाइध red क्या संकेत देती है तो यहां पर यातायाद संकेतों में हरी लाइठ हमें चलने का संकेत देती है फिर को है गाना गाना भासा का कौन सा रूप है तो यहां पर है गाना गाना भासा का मौखिक रूप है तो बच्चों आप ये कार्याज अपनी कौपी में करिए फिर से भासा के दुबारे में इन चोट शोट प्रस्टों के माध्यम से एक बार दुबारा से अध्यन कीजिए तो चलिए बच्चों आज आपके कार्या अपनी हिंदी की कॉपी में कर लीजिए ओके बच्चों थैंक यू